तो कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को FYUGP UG semester third session 22-26 में आप सभी बच्चों का एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्स में अगर आप सभी बच्चों ने हिंदी रखा हुआ है तो इससे पहले देखिए एक टॉपिक हमने कर लिया था, भाषा क्या होता है, भाषा की परिभाषा ही हमने पढ़ी हुई थी। क्लास नंबर वन अगर किसी बच्चे ने नहीं किया तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और प्लेलिस्ट बना हुआ है तो उस वीडियो पर जाकर देख सकते हैं, ठीक है, प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। फिलहाल ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हैं, चैनल पर अगर न्यू आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि इसी प्रकार पल पल की हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप, Facebook page के लिंक जुड़ जाइए, कोई भी अगर अपडेट आएगा कॉलेज संबंधित आपको सारा का सारा वहाँ पर शेयर कर दिया जाएगा। देखिए क्या है, आपको परीक्षा में पूछा जा सकता है भाषा की परिभाषा संबंधी महत्वपूर्ण कथन। ये आपको पता है एमसीक्यू टाइप में भी फंसा सकता है पेपर में। क्यों? क्योंकि देखिए कुछ कथन है जो भाषा से रिलेटेड हमेशा परीक्षा में पूछे गए हैं। पहला क्या है, देखिए भाषा की परिभाषा इस प्रकार दी गई, जैसे कोई कथन दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि यह कथन किनके द्वारा दिया गया। तो कुछ सिलेक्टेड कथन मैंने आपसे बच्चों यहाँ बताने की कोशिश की है। पहला देखिए कि महर्षि पतंजलि ने क्या कहा है भाषा संबंधित, कि पाणिनि की अष्टाध्यायी के महाभाष्य में भाषा की परिभाषा इस प्रकार दी गई है कि व्यक्तता वाची वर्णना ऐसा तम इमे वक्तचाव, ठीक है। इस प्रकार से ये जो कथन है बेसिकली संस्कृत में दिया गया है, ये दिया गया है महर्षि पतंजलि के द्वारा, ठीक है। इसी प्रकार अगर देखेंगे तो भरतहरि ने शब्द जो है उत्पत्ति और ग्रहण के आधार पर भाषा को इस प्रकार उन्होंने परिभाषित किया है कि शब्द कारण अर्थ से सा ही तेनोपजन्ते तथा च बुद्धि प्रयतति बुद्धि यथावेदन बुद्धि ज्ञाते तदानी दृश्यते। इस प्रकार देखिए ये कथन जो दिया गया वो भरथरी के द्वारा दिया गया है। फिर अमरकोश जी के द्वारा देखिए क्या किया गया, भाषा को वाणी का पर्याय बताते हुए उन्होंने कहा है कि ब्राह्मी तुम भारतीय भाषा गिर वाका वाणी सरस्वती, तो ये अमरकोश जी के द्वारा दिया गया है। फिर हमारे पास कामदाता प्रसाद गुरु ने अपनी पुस्तक जो हिंदी व्याकरण में भाषा की परिभाषा उन्होंने इस प्रकार दी है कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा आप सभी बच्चे या फिर हम सभी मनुष्य एक दूसरे से क्या करते हैं, बातचीत करते हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं और स्पष्ट बातों को अपना समझा सकते हैं। ये कामदाता प्रसाद गुरु गुरु के द्वारा कथन दिया गया है। अगला जो कथन है वो दुनीचंद जी के द्वारा दिया गया है कि हिंदी व्याकरण में भाषा की परिभाषा को इस प्रकार लिपिबद्ध किया गया है कि हम अपने मन के भाव प्रकट करने के लिए जिन सांकेतिक ध्वनियों का उच्चारण करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं। देखिए आपके पेपर में बोला ना, आपको सवाल फंसा सकता है देखिए इस प्रकार कि मान लीजिए इस प्रकार बोलेगा कि हम अपने मन के भाव को प्रकट करने के लिए जिन सांकेतिक ध्वनियों का उच्चारण करते हैं उन्हें भाषा कहा जाता है। ये जो कथन है किनके द्वारा कहा गया था, अगर आपको ऑप्शन नहीं दिया तो फंस सकते हैं, इसलिए आपको थोड़ा स्टेटमेंट याद रखना पड़ेगा कि किनके द्वारा क्या कहा गया है। अगला है यहाँ पर आचार्य किशोरी दास जी के द्वारा कहा गया है कि विभिन्न अर्थों के विभिन्न अर्थों में सांकेतिक जो शब्द समूह ही भाषा क्या कहलाते हैं और जिसके द्वारा हम अपने विचारों को या मनोभाव को दूसरों के प्रति बहुत सरलता से क्या करते हैं, प्रकट कर पाते हैं। ये इनके द्वारा आचार्य किशोरीदास जी के द्वारा कहा गया है। अगला है डॉक्टर रामबाबू सक्सेना के द्वारा इनके मतानुसार कहा गया है कि जिन ध्वनि चिन्हों द्वारा मनुष्य क्या करते हैं, परस्पर विचार विनिमय करता है, उसे क्या कहा जाता है, भाषा कहा जाता है। तो ये इनके द्वारा कथन दिया गया था। अगला जो कथन है श्याम सुंदर दास जी के द्वारा दिया गया है। यहाँ बताया गया है कि श्याम सुंदर दास ने कहा है कि भाषा विज्ञान में भाषा के विषय में लिखा गया है कि मनुष्य और मनुष्य के बीच वस्तुओं के विषय में अपनी इच्छा और मति का आदान प्रदान करने के लिए जो व्यक्ति ध्वनियों का जो व्यवहार होता है उसे क्या कहा जाता है, भाषा कहा जाता है। फिर अगला जो कथन है, डॉक्टर भोलानाथ ने भाषा को परिभाषित करते हुए कहा है कि भाषा विज्ञान में लिखा गया है कि भाषा उच्चारण अवयव से उच्चारित मूलतः प्राय याचिक ध्वनि प्रतीकों की वह अवस्था है जिसके द्वारा किसी भाषा समाज के लोग आपस में विचारों का आदान प्रदान यहाँ करते हैं। फिर हमारे पास दो और कथन है, सॉरी तीन और कथन हमारे पास। आचार्य देवेंद्र नाथ शर्मा जी ने कहा है कि भाषा विज्ञान की भूमिका में लिखा उच्चारित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचोर विचार की बेसिकली पूर्ण अभिव्यक्ति क्या है, भाषा कहलाती है। फिर डॉक्टर सरयू प्रसाद जी के द्वारा कहा गया है कि भाषा वाणी द्वारा व्यक्ति जो है या व्यक्ति जो है स्वच्छंद प्रतीकों की वह रीति बद्ध पद्धति है जिससे मानव समाज में क्या होते हैं, अपने भावों को परस्पर आदान प्रदान करने हेतु एक दूसरे का सहयोग करता है। फिर अगला जो कथन दिया गया है तो डॉक्टर देखिए एक कथन ये वाला प्लेटो वाला एकदम फेमस है, याद रखिएगा, ठीक है। इससे पहले हम डॉक्टर देवीशंकर देख लेते हैं। डॉक्टर देवीशंकर ने कहा गया है कि भाषा याचिक वाक्य प्रतीकों की वह व्यवस्था के कारण जिसके माध्यम से मानव जो है समुदाय परस्पर व्यवहार करता है। और प्लेटर जो सॉरी प्लेटो के अनुसार क्या कहा गया है, विचारों को भाषा का मूलाधार मानते हुए कहा गया है कि विचार आत्मा की मूक बातचीत है, पर वहीं जब ध्वनात्मक हो, होकर होठों पर प्रकट है तो उसे भाषा की संज्ञा हम लोग देते हैं। फिर मैक्स मूलर के अनुसार भाषा क्या क्या है, भाषा और कुछ नहीं है, केवल मानव की चतुर्बुद्धि द्वारा आविष्कृत एक ऐसा उपाय है जिसकी मदद से हम अपने मन के विचारों को सरलता और तत्परता से दूसरों पर प्रकट करते हैं और चाहते हैं कि इसकी व्याख्या प्रकृति की उपज के रूप में नहीं बल्कि मनुष्य कृत पदार्थों के रूप में करना उचित हो। फिर देखिए ब्लॉक और टैगर के शब्दों में कहा गया है कि मुखोचित यादृच्छिक ध्वनि प्रतीकों की वह व्यवस्था है जिसके माध्यम से एक समुदाय के जो सदस्य है परस्पर क्या करते हैं, विचार विनिमय करते हैं, ये इनके द्वारा कथन दिया गया। फिर अगला जो कथन है हमारे पास कि हेनरी स्वीट का कथन है कि जिन व्यक्त ध्वनियों द्वारा विचारों की अभिव्यक्ति होती है उसे क्या कहा जाता है, भाषा कहा जाता है। और लास्ट कथन है ए एच गार्डियर का मंतव्य है विचारों की अभिव्यक्ति के लिए जिन व्यक्त एवं स्पष्ट ध्वनि संकेतों का व्यवहार किया जाता है उनके समूह को भाषा कहा जाता है। तो ये कुछ कथन थे जो आपको देखिए याद रखना है। देखिए हर पॉइंट याद नहीं रखना है, मैं नहीं बोलूँगा आपको याद करना है। आप हर दिन क्या करते रहे, थोड़ा थोड़ा इसे कॉपी नोट डाउन करते हैं, इसे लिखते चलिए, आपको कुछ कुछ देखिए टर्म याद हो जाए, जैसे महर्षि पतंजलि वाला, भरत रहरी वाला, ये एकदम देखिए इंपॉर्टेंट लोग हैं जिनका आपको याद रखना है। कामता प्रसाद गुरु जी के द्वारा कहा गया है। तो ये सब के सब हिंदी के देखिए आपको याद रखना पड़ेगा। डॉक्टर राम श्याम सुंदर दास हो गया, आचार्य देवेंद्र नाथ जी शर्मा द्वारा हो गया, डॉक्टर सरयू प्रसाद हो गया, प्लेटो के बारे में मैक्स मूलर के द्वारा। तो ये सब कुछ कुछ जो कथन है आपको परीक्षा के काम देने वाला आपको। अगला देखिए परीक्षा में पूछा जाएगा कि भाषा के महत्व के बारे में बताइए या भाषा के महत्व को समझाइए, ठीक है। भाषा का क्या महत्व है हमारे जीवन में? देखिए, अगर भाषा नहीं रहती तो क्या आप अगर कंपेयर करिए या फिर कर सकते हैं, दिमाग में सोच सकते हैं अपने हिसाब से कि आंखों बंद करिए कि हम अगर उस जन्म उस युग में चल जाएं जहाँ पर आदिमानव रहते थे, जहाँ कोई कम्युनिकेशन का जरिया नहीं, संचार का जरिया था, तो भाषा एक साधन था जिससे भाषा किस प्रकार आप इशारे को होता तभी भाषा यूज होता था। लेकिन अगर ये चीज़ नहीं स्टार्ट हुआ होता तो किस प्रकार करते हैं? इसे लिखा गया है कि भाषा मनुष्य को अन्य पशुओं से क्या करती है, अलग करती है। पशु केवल वर्तमान की घटना अथवा आवश्यकताओं की अभिव्यक्ति के लिए संप्रेषण का उपयोग करते हैं। मनुष्य अपने वर्तमान का ही नहीं परंतु भूतकाल का भी घटना और भविष्य की जो संभावित घटनाओं का संप्रेषण भाषा के माध्यम से कर सकता है। देखिए, हम अपने आज का भी सोचते हैं, कल का भी सोचते हैं, और जो बीता हुआ कल बीत गया उसके बारे में हम लोग सोच के देखिए उसे आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। और यही है देखिए हमें लोगों कह सकते हैं जो दूसरे जानवर है हमारे, ठीक है, उनसे हमें अलग बनाता है। आज से हजारों वर्ष पहले पशुओं की अनेक प्रजातियां एवं मनुष्य ने समूह में रहना स्टार्ट किया। भाषा मनुष्य को अन्य पशुओं से अलग कर रहा है, अलग करती है, सॉरी। भाषा समुदाय की परंपरा एवं संस्कृति की निरंतरता बनाए रखने का भी साधन है। अपने पूर्वजों की जो हमारी जीवनचर्या है उनकी सामाजिक परंपरा आदि की जानकारी हमें भी किसी मिलती है, भाषा से मिलती है। भाषा ही चिंतन एवं मनन का क्या है, मार्ग है। तो अगर आपको भाषा के महत्व के बारे में पूछा जाएगा, आप अपने हिसाब से लिख दीजिएगा ना, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। जितना बना के लिख सकते हैं मैं आपको बोलता हूँ, अपने हिसाब से जरूर बना के लिखिएगा पेपर में। देखिए, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में कि भाषा की विशेषताओं के बारे में बताइए। देखिए, हमारे भाषा के बारे में देखिए, एक यादृच्छिकता का अर्थ होता है माना हुआ। यदि मानने का अर्थ व्यक्ति द्वारा नहीं, वरना अगर एक विशेष कोई ग्रुप है मान रहा उसको मान के चलता है, एक विशेष समुदाय द्वारा किसी भाव या वस्तु के लिए जो शब्द बना लेता है उसका उस भाव से कोई संबंध नहीं रहता है। यह समाज की इच्छा अनुसार माना हुआ संबंध है, इसलिए उस वस्तु के लिए भाषा में दूसरा शब्द प्रयुक्त होता है। भाषा में यह यादृच्छिकता शब्द और व्याकरण दोनों रूप से मिलती है। अतः यादृच्छिकता शब्द भाषा का क्या एक महत्वपूर्ण अभिलक्षण है या फिर भाषा की एक विशेषता के पार्ट आता है, याद रखिएगा। अगर अगला सवाल पूछा जाए सृजनात्मक, ठीक है, मानवीय भाषाओं की जो मूलभूत विशेषता है उनकी सृजनात्मकता है। अन्य जीवों में बोलने की प्रक्रिया में परिवर्तन नहीं होता, पर मनुष्य शब्दों और वाक्य विन्यास की सीमित प्रक्रिया से नित्य नए नए प्रयोग करते रहता है। सीमित शब्दों को ही भिन्न भिन्न ढंग से प्रयुक्त कर वह अपने भावों को अभिव्यक्त करता है। यह भाषा की सृजनात्मक के कारण ही संभव हो पाता है। सृजनात्मकता को ही उत्पादकता भी यहाँ पर कहा जाता है। फिर अगला हमारे पास पॉइंट है अनुकरण ग्राह्यता। मानवेतर प्राणियों की भाषा जन्मजात होती है तथा वे उसमें अभिवृद्धि या परिवर्तन नहीं कर सकते हैं, किंतु मानवीय भाषा जन्मजात नहीं होती है। मनुष्य भाषा को समाज में अनुकरण से धीरे धीरे सीखता है। अनुकरण ग्राह्य होने के साथ ही साथ मनुष्य एक से अधिक भाषाओं को भी सीख लेता है, और यदि भाषा अनुकरण ग्राह्य न कह सकते ग्रहण करने योग्य ना हो तो मनुष्य जन्मजात भाषा तक ही क्या रह जाएगा, सीमित रह जाएगा। फिर अगला हमारे पास पॉइंट है परिवर्तनशीलता। मानव भाषा जो है परिवर्तनशील होती है, वहीं दूसरे शब्द दूसरे युग तक आते तो नया रूप ले लेता है। पुरानी भाषा में इतना परिवर्तन हो जाते हैं कि नई भाषाओं का उदय हो जाता है। संस्कृत से हिंदी तक का विकास यात्रा में यहाँ पर सबसे अच्छा उदाहरण यहाँ पर दिया गया है। फिर अगला हमारे पास विविधता। मनुष्य भाषा जो है वो मनुष्य भाषा विच्छेद है, उसकी संरचना कई घटकों से मिलकर हुई है। ध्वनि से संदेश, शब्दों से वाक्य विच्छेद शब्द होते हैं। इस प्रकार अनेक योग, अनेक कह सकते हो जो इकाइयों का योग है, उनके कारण क्या होता है, भाषा को विविक्त कहा जाता है। तो ये हमारे तीन क्वेश्चन रहे जो आपके पेपर में पूछे जाएंगे। अच्छे सवाल है भाषा टॉपिक से। नेक्स्ट लेक्चर में भाषा हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा और यूनिट वन का एक पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो जिसका भी देखिए सिलेबस में अगर भाषा को पढ़ना है तो लास्ट वीडियो देख लीजिएगा, आपका तीन वीडियो में पूरा भाषा कंप्लीट हो जाएगा। इससे पेपर जो भी सवाल आएगा आप लोग घर पे बैठे बैठे सवाल कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।